मुख्यमंत्री आवास पर तकरीबन एक घंटे की बैठक हुई। ये बैठक भारतीय जनता पार्टी के बिहार के प्रभारी भूपेंद्र यादव समेत जो तमाम बड़े नेता हैं उनके साथ सीएम नीतीश की बैठक की गई। इस बैठक में कई जो मुद्दे थे उस पर चर्चा हुई है। बात की जाए तो लंबे वक्त से बिहार को विशेष राज्य का दर्जा की मांग कर रही जेडीयू और भारतीय जनता पार्टी द्वारा उस पर दी जा रही प्रतिक्रिया को लेकर जो दूरियां दोनों पार्टियों में थी शायद वो अब कम होगी। बात की जाए तो कई और मुद्दे हैं जिसको लेकर जेडीयू और भारतीय जनता पार्टी अलग-अलग नज़र आ रही थी। हालांकि आज की बैठक को देखकर कहा जा रहा था कि निकाय चुनाव से जो निकाय कोटे से जो एमएलसी के चुनाव होने हैं उसको लेकर ये बैठक बुलाई गई थी, लेकिन जिस तरीके से भूपेंद्र यादव एक अन्य मार्ग से बाहर निकले और उनके चेहरे पर मुस्कुराहट थी, मुस्कुराहट के कई मायने हैं। बता दें आपको कि निकाय चुनाव के साथ भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू में कई और जो मुद्दे रहे, शराबबंदी की बात की जाए तो इन तमाम मुद्दों को लेकर कहीं ना कहीं दोनों पार्टियों में एक बड़ी दूरी नज़र आ रही थी। लेकिन भूपेंद्र यादव का पटना आना और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से बात करना इस बात को बताता है कि कहीं ना कहीं वो दूरियां अब खत्म हो गई है। तकरीबन एक घंटे तक मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और भूपेंद्र यादव ने मुलाकात की। इस मुलाकात में कई जो चर्चाएं हैं वो की गई है। हालांकि अब देखने वाली बात ये होगी कि जहां भूपेंद्र यादव बिना कुछ बोले लेकिन मुस्कुराहट के साथ बाहर निकले हैं, वहीं सबसे बड़ा सवाल ये है कि एनडीए गठबंधन में दो और जो सहयोगी दल हैं उनका क्या होगा। बात की जाए तो हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के संरक्षक jitan ram manjhi ने भी एमएलसी निकाय चुनाव को लेकर कई जो सीटें हैं उसकी मांग की है। वहीं विकासशील इंसान पार्टी के संरक्षक mukesh sahani ने भी इच्छा जताई है कि उन्हें भी निकाय चुनाव होने वाले एमएलसी चुनाव को लेकर सीटें चाहिए। ऐसे में अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि आज जब बैठक हुई है तो इसमें सीट फार्मूला क्या तय किया गया। हालांकि जिस मुस्कुराहट के साथ भूपेंद्र यादव बाहर निकले उससे यह प्रतीत होता है कि बात बन गई है, लेकिन बात बनने के बाद अब किस समीकरण के साथ निकाय चुनाव में जेडीयू, भाजपा, विकासशील इंसान पार्टी और हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा उतरेंगे, ये देखना दिलचस्प होगा। जाते जाते आपको एक ज़रूरी जानकारी देते चले कि पिछले कुछ वक्त में जिस तरीके से बिहार का सियासत बदला और लोजपा टूट के दो पार्ट में बदली, उसके बाद पशुपति पारस गुट जो है राष्ट्रीय लोजपा, उसने एनडीए में अपनी आस्था दिखाई और केंद्र में इस वक्त पशुपति पारस मंत्री हैं, तो उन्होंने भी इच्छा जाहिर की थी कि बिहार में हो रहे निकाय कोटे के चुनाव में उन्हें भी हिस्सेदारी चाहिए। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि अब जब निकाय चुनाव को लेकर पत्ते खुलेंगे तो उसमें किन लोगों को हिस्सेदारी मिलेगी, क्योंकि जिस मुस्कुराहट के साथ भूपेंद्र यादव निकले हैं उसके कई मायने लगाए जा रहे हैं।
तंत्र मंत्र के बादशाह, भारत के जाने माने सर्वश्रेष्ठ।
गुरु खान जी
मिलेगा हर समस्या का समाधान गारंटी के साथ।
मेरी बेटी की शादी के लिए बहुत से रिश्ते आते थे, पर कोई ना कोई अड़चन पड़ जाती थी। इसी वजह से मेरा पूरा परिवार बहुत परेशान था। बाबा जी की दुआओं से आज मेरी बेटी एक बड़े घर की बहू बनी।
भटको चाहे जहां, काम होगा सिर्फ यहाँ। ग्रह कलेश, कर्ज मुक्ति, प्रेम विवाह, जादू टोना, पति पत्नी में अनबन, सौतन या दुश्मन से छुटकारा, विदेश यात्रा में रुकावट, फिल्मों में प्रवेश और कोर्ट कचहरी जैसी समस्याओं का समाधान।
सभी समस्याओं का समाधान गुरु खान जी। अभी कॉल करें nine eight two one seven zero seven nine nine six.